Welcome friends, आप सभी के दिल और दिमाग में रहने वाले कुछ सवालों के जवाब इस वीडियो में हम देने की कोशिश करेंगे। आपने ये कहावत तो सुना होगा, यहाँ किसकी मजाल जो छेड़े दिलेर को, गर्दिश में कुत्ते भी घेर लेते हैं शेर को। जी हाँ, कुछ ऐसा ही हुआ हमारे वीर विंग कमांडर अभिनंदन के साथ। आप सभी लोग अवगत होंगे कि उन्होंने पाकिस्तानी विमान एफ सिक्सटीन का पीछा करते हुए अपना मिग ट्वेंटी वन पाकिस्तानी बॉर्डर तक पहुंचा दिया था और वहां पर पाकिस्तानी आर्मी ने मिसाइल के द्वारा इंडिया के विमान मिग ट्वेंटी वन को मार गिराया और जिसके कारण अभिनंदन को पैराशूट के सहायता से नीचे कूदना पड़ा, यानी कि अपना विमान छोड़ना पड़ा। उसके बाद पाकिस्तानी आर्मी के द्वारा पकड़े जाने पर अभिनंदन से कुछ सवाल किए गए, जिसका मां भारती के लाल ने बहुत ही सूझबूझ और साहस के साथ निर्भीक होकर उत्तर दिया। आइए दिखाते हैं आपको। उसके पहले आपको बता दें कि हमारे वीर सपूत अभिनंदन जी, यानी कि मां भारती के सच्चे सपूत और सच्चे बेटे, इन्होंने जब पैराशूट के माध्यम से पाकिस्तान की सरजमी पर कदम रखा तो वहाँ पर मौजूद लोगों से पूछा कि हम कहाँ पर हैं, भारत, पाकिस्तान अथवा बांग्लादेश। तो वहाँ के लोगों ने बताया, उसमें से कोई एक लड़का गलत बोला कि आप इंडिया में हैं, लेकिन वहाँ के लोगों के पहनावे और रहन सहन को देखते हुए मैं ये अभिनंदन साहब समझ चुके थे कि ये इंडिया नहीं है। उन्होंने माँ भारती का नारा लगाया, लेकिन वहाँ पर कोई भी उस नारे का जवाब नहीं दिया, यानी साथ में कोई नहीं बोला। तब वो समझ गए कि ये भारत नहीं बल्कि पाकिस्तान है। इतने में वहाँ पर मौजूद भीड़ ने उनको घेर लिया और उनके साथ मारपीट करने पर उतारू हो गई। उसके बाद उन्होंने अपनी मिस जो उन्होंने अपना राइफल लिया था उससे पिस्तौल से उन्होंने हवाई फायर किया। उसके बाद पाक आर्मी वहाँ पहुँची और उनको लेकर गई गिरफ्तार करके। उसके बाद उनसे कुछ दोस्ती के लिहाज में सवाल पूछे गए, जैसे आपकी शादी हो गई है और आपके घर परिवार के बारे में, जैसे कि उनको अपने मतलब बातों में उलझा सकें। और बाद में पाक आर्मी ने वही किया जो उम्मीद की जा सकती है उनसे। उन्होंने कुछ सवाल पूछे जो कि यहाँ आप देख सकते हैं किस तरह के सवाल थे। पहला सवाल, और हाँ, इन सवालों और जवाबों को बताने के पहले मैं आपको बता दूं, जब विंग कमांडर जी पाकिस्तान की सरजमी पर पैर रखते हैं और उन्हें लगता है कि ये पाकिस्तान है, तो उन्होंने अपने साथ जो भी कागजात लिए थे उनमें से कुछ को तो चबा कर निकल गए और कुछ कागज़ों को पानी में, नाले में फेंक दिया, तोड़ मरोड़ कर मतलब ख़त्म कर दिया। सारे सबूत ख़त्म कर दिए कि पाकिस्तान एक भी पॉइंट हमारे पास से ना प्राप्त कर सके, क्योंकि उन्हें मालूम था कि अब हमें पाकिस्तानी आर्मी अगर गिरफ्तार करेगी तो हमारे पास मौजूद डेटा पे छेड़छाड़ करेगी। ये होता है एक वीर सपूत का सच्चा धर्म।
अब आइए आपको दिखाते हैं वो कौन से सवाल हैं जो पूछे गए थे। देखिए, पहला सवाल, मेजर ने अभिनंदन से पूछे ये सात सवाल। पहला, आपका नाम क्या है? जवाब, अभिनंदन, मेरा नाम विंग कमांडर अभिनंदन है, मेरे पास उसके सबूत भी हैं। सवाल नंबर दूसरा, पाक मेजर ने पूछा, उम्मीद है कि आपके साथ यहाँ अच्छा व्यवहार किया जा रहा है। अभिनंदन, जी हाँ, मेरे साथ अच्छा व्यवहार किया जा रहा है। मेरा यह बयान भारत लौटने पर भी नहीं बदलेगा। कैप्टन ने मुझे भीड़ से बचाया। आप लोग भले लोग हैं, मैं चाहता हूँ भारतीय सेना भी इसी तरह का व्यवहार करे। लेकिन क्या आप जानते हैं ये सभी बयान सही हैं? इस वीडियो को वायरल करने के पीछे पाकिस्तान ने एक मिनट उन्नीस सेकंड के वीडियो में बीस सौ कट लगाए, यानी कि कुछ सच को छिपाकर कुछ झूठ को उजागर किया। आगे, पाक मेजर कहाँ के रहने वाले हैं? जवाब, अभिनंदन, मैं ये नहीं बता सकता, लेकिन दक्षिण भारत में कहीं का हूँ। क्योंकि क्यों नहीं बताया? इसका रीजन कुछ सिक्योरिटी और प्राइवेसी होता है। नंबर चौथा सवाल, पाक मेजर, क्या आपने शादी की है? जवाब, अभिनंदन, हाँ मैंने शादी की है। पांचवा सवाल, पाकिस्तानी मेजर ने पूछा, पाक मेजर चाय पसंद आई? अभिनंदन, बहुत अच्छी है, thank you. सवाल नंबर छः, पाक मेजर कौन सा विमान उड़ा रहे थे? अभिनंदन, सॉरी मैं ये नहीं बता सकता, लेकिन विमान के मलबे से आपको पता चल गया होगा कि कौन सा विमान था। पाक मेजर, आपका मिशन क्या था? अभिनंदन, सॉरी मेजर, मैं ये भी आपको नहीं बता सकता। क्यों बताएंगे आखिर वही अपना टारगेट, कोई इंडिया का सच्चा और वीर सपूत। जल्द ही रिहा हो सकते हैं अभिनंदन। जी बिल्कुल, रिहा हो नहीं सकते हैं। अभिनंदन जी रिहा हो चुके हैं और भारत पहुंच चुके हैं। तो आपने ये जानकारी देखा, कैसी लगी आपको ये जानकारी ज़रूर कमेंट करें। उसके बाद और भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ और सभी क्लासेज को देखने के लिए, अपनी वनडे एग्जाम की तैयारी को प्रॉपर रूप से करने के लिए कृपया इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही। मैं Prajkumar यदुवंशी फिर से नई वीडियो के साथ। Thank you.